दिल्ली सहारनपुर हाईवे के 4 लेन चौड़ीकरण का शिलान्यास आज होगा। इस समारोह में परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य शामिल होंगे। पहले 2 चरण में 125 किलोमीटर हाईवे का चौड़ीकरण होगा। इसके अनुमानित लागत 1505 करोड़ रुपए है। 4 जिलों से होकर गुजरने वाला ये हाईवे पिछले एक दशक से सियासी मुद्दा बना हुआ है। आपको बता दें, यूपी सरकार से एनओसी मिल जाने के बाद दिल्ली सहारनपुर हाईवे का निर्माण भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण करेगा। केंद्रीय मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री डॉक्टर सत्यपाल सिंह ने बताया कि जिले के प्रभारी मंत्री एसपी सिंह बघेल समेत अन्य जनप्रतिनिधि भी शिरकत करेंगे। 3 चरण में दिल्ली सहारनपुर हाईवे का निर्माण होगा। तो दिल्ली सहारनपुर हाईवे का शिलान्यास आज होगा।
आभार भी व्यक्त करता हूँ कि इतनी बड़ी संख्या में आप लोग उपस्थित हुए
नितिन गडकरी और सीएम योगी आदित्यनाथ इस समारोह में शामिल होंगे।
और थोड़ा माफी भी चाहता हूँ, मैं थोड़ा लेट हो गया, लेकिन मेरे हाथ में नहीं था कुछ। उसके साथ साथ हमारे लोग भी आगे जो ज्यादा जोशीले जुझारू लोग हैं जो काम,
तो बागपत में दिल्ली सहारनपुर हाईवे का आज शिलान्यास किया जाएगा।
आभार भी व्यक्त करता हूँ कि इतनी बड़ी संख्या में आप लोग उपस्थित हुए
वहीं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और सीएम योगी आदित्यनाथ समारोह में शामिल होंगे।
और थोड़ा माफी भी चाहता हूँ, मैं थोड़ा लेट हो गया, लेकिन मेरे हाथ में नहीं था कुछ।
संवाददाता विश्वजीत चौधरी फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ गए हैं।
उसके साथ साथ हमारे लोग भी आगे जो ज्यादा।
जी विश्वजीत, आज दिल्ली सहारनपुर हाईवे का शिलान्यास होगा, तो क्या तैयारियां चल रही हैं?
देखिए, दिल्ली सहारनपुर हाईवे का शिलान्यास एक काफी लंबे समय से अटका हुआ था, लेकिन आज दोपहर 2 बजे सीएम योगी आदित्यनाथ और सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी दोपहर को 2 बजे पहुंच रहे हैं, शिलान्यास कर रहे हैं। जहां तक बात की जाए तैयारियों की, तो पूरा जो बड़ौत क्षेत्र है, जगह सुरक्षा के पूरे इंतजाम किए गए हैं। लगभग 2000 पुलिसकर्मी जो है वो सुरक्षा के लिए तैनात है और जो हाईवे है उसका जो नाम दिया गया है 709 भी रखा गया है। जी।
जी विश्वजीत, जानकारी देने के लिए धन्यवाद आपका। तो दिल्ली सहारनपुर हाईवे का शिलान्यास किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और सीएम योगी आदित्यनाथ इस समारोह में शामिल होंगे।